तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। आज आपको ऐसा किस्सा सुनाएँगे कि आप दंग रह जाओगे। इस किस्म के काम आम किस्म के क्रिमिनल नहीं करते हैं। बहुत ही शातिर, तेज तरार दिमाग, पैसे वाले, पहुँच वाले और बहुत बड़ा कोई काम करना हो तो इस किस्म के गुनाह को किया जाता, अंजाम दिया जाता है। हमने बहुत कितने कहानियाँ जासूसी नावलों में और दूसरे दुनिया भर की बड़ी एजेंसीज के बारे में ये किस्से सुने थे कि इज़राइल की मोसाद ने किसी दूसरे कंट्री में उनके बड़े जासूस को रहस्यमयी हालातों में मार दिया। वो कैसे मरा किसी को पता नहीं। इसी तरह कुछ इस किस्म के जो सीक्रेट ऑपरेशंस होते हैं, जहाँ एक देश दूसरे देश में बैठे अपने दुश्मनों का खात्मा करता है और जिसके लिए उनके ऊपर कभी कोई उंगली नहीं उठे, उनकी तरफ कोई शक की निगाह नज़र नहीं जाए। ये बहुत सोच समझ के लंबी प्लानिंग के साथ इस किस्म के गुनाहों को अंजाम दिया जाता है। लेकिन जब इस किस्म के गुनाह आम लोगों तक पहुंच जाएं, घरों की दुश्मनियां सेटल करने के लिए इस किस्म के केमिकल्स का, मेटल्स का इन इस्तेमाल किया जाए तो बहुत हैरानी होती है कि इस किस्म के ख़तरनाक केमिकल्स और दूसरे इस किस्म के पाउडर, दवाइयाँ, चीज़ें, मटेरियल आम लोगों तक पहुंचता कैसे है। आप थोड़ा सा अंदाज़ा लगा के देखो कि अगर इतनी लेथल लीथल चीज़ें लोगों के हाथ में पहुंच जाएं तो हर दूसरे दिन कत्ल होने शुरू हो जाएंगे, जिनका कभी पता नहीं चलेगा। इसकी जो आज आपको किस्सा सुनाने जा रहा हूँ वो कोई बहुत बड़े इस किस्म के तरीके से नहीं हुआ कि आपको हैरानी नहीं हो। हम कह देते हैं कि एजेंसी ऐसा करती रहती हैं, ये एजेंसियों का काम है। लेकिन आपको आज के किस्से को बताने के पहले आपको दो मिनट में एक बैकग्राउंड दे दूँ। आज से छः सात महीने पहले आपको याद होगा, हमने एक एपिसोड बनाया था मुंबई के पौश खार वेस्ट इलाके में एक बहुत अमीर औरत, जो शादीशुदा थी, अपने पति के साथ रहती थी। बहुत बड़ा बिल्डिंग कंट्रैक्टर था उसका पति, करोड़ों की संपत्ति। गुजरात में उनकी प्रॉपर्टी, मुंबई में प्रॉपर्टी, करोड़ों का फ्लैट, करोड़ों का बैंक बैलेंस और बहुत सारी इन्वेस्टमेंट, गहना, लत्ता, हीरे, जवाहरात, सब कुछ था उस घर में। लेकिन उस औरत को अपना पति पसंद नहीं था और पति की माँ पसंद नहीं थी, जो उसके शायद चाल चलन से खुश नहीं थी। असल में शादी के पहले से ही उसका एक और दूसरे मर्द के साथ प्रेम व्यवहार चल रहा था, इश्क था, और वो आदमी को और नहीं था, उसके अपने पति जिसके साथ उसकी शादी हुई थी उसका बचपन का खास दोस्त था। आप देखिए, प्यार किसी और से लड़की कर रही है, लेकिन घर वालों ने शादी दूसरे दोस्त के साथ कर दी। अब इस औरत ने शुरू में कोशिश तो की कि इस नए माहौल में एडजस्ट हो जाऊं, लेकिन दूसरे दोस्त का घर में आना जाना बना हुआ था, और जब आना जाना लगा रहता है, मिलना जुलना लगा रहता है, तो पुरानी आग जो होती है वो मरती नहीं है, बुझती नहीं है, बल्कि और बढ़ती है। और उसी चक्कर में शादी के सात साल बाद उस औरत ने अपनी सास और अपने पति को रास्ते से हटाने की सोची, जिसके दो कारण थे। एक तो ये कि वो अपने प्रेमी के साथ बाकी की ज़िंदगी रह सकेगी, और दूसरा इतनी बड़ी प्रॉपर्टी, करोड़ों की, 25-30 करोड़ की प्रॉपर्टी उसके पास आ जाएगी और वो अपने प्रेमी के साथ पूरी उम्र शांति से रहेगी। अब पति को और सास को रास्ते से हटाना है तो कैसे कि उसको मार दिया जाए, और तो कोई रास्ता नहीं है, घर छोड़ के जाएगी तो कुछ नहीं मिलेगा, वो लोग तो घर छोड़ के जाएंगे नहीं, सांप भी मर जाए और लाठी भी नहीं टूटे, इस किस्म का बंदोबस्त उस औरत ने किया। उसने इंटरनेट पे जाके इतनी स्टडी की कि मुझे ऐसी कोई दवा मिल जाए, कोई ऐसा मटेरियल मिल जाए जिससे स्लोली स्लोली आहिस्ता आहिस्ता मेरा पति भी मर जाए और सास भी मर जाए और मैं सुरखरू हो जाऊं। तो हमने उस एपिसोड में आपको बताया था, आपको याद होगा, छः एक महीने पहले बताया था, मैं दोबारा नाम नहीं लेना चाहता, उस औरत ने एक हैवी मेटल मटेरियल खरीदा, जिसको थैलियम कहते हैं, और वो प्रोक्योर करना बहुत मुश्किल है, लेकिन उसने इंटरनेट पे जाके स्टडी कर कर के उसका ऑर्डर दे दिया और उसके घर में उसने कुछ अपने आप को रिसर्च असिस्टेंट बताया कि मैं इस किस्म की कुछ रिसर्च कर रही हूँ। उसके चक्कर में मंगा के उसने रोज़ थोड़ा थोड़ा वो हैवी मेटल अपनी सास के खाने में और अपने पति के खाने में, पीने में मिला के देना शुरू कर दिया। और एक महीने के अंदर अंदर उनको जो सिम्टम्स होते हैं उस हैवी मेटल के डाइजेस्ट करने के बाद, खाने पीने के बाद उल्टियाँ आनी शुरू होती हैं, पेट खराब हो जाता है, कमर की दर्द शुरू हो जाती है, सर हैवी हो जाता है और कई बार तो सर के बाल भी झड़ जाते हैं। तो लेकिन लोग नॉर्मली जब इस किस्म के सिम्टम्स होते हैं तो उसको बड़े शहरों में, छोटे शहरों में भी होता है, वह फूड पॉइजनिंग समझ लिया जाता है। और नॉर्मली लोग इसको सीरियस नहीं लेते क्योंकि इस किस्म के केस रेयर आते हैं, बहुत लाखों में से एक केस आएगा जिसमें इस किस्म के केमिकल का इस्तेमाल, केमिकल कंपाउंड का, हैवी मेटल कंपाउंड का इस्तेमाल किया जाता हो तो डॉक्टर्स को कभी शक नहीं होता। और एक ही घर के जब दो मरीज़ हॉस्पिटल में पहुंच जाए तो शक और पक्का हो जाता है कि कुछ मिलजुल के खा लिया होगा और उसका इलाज शुरू हो जाता है। लेकिन तब तक वो हैवी मेटल आपके ब्लड में मिल के अपना काम कर जाता है और मौत पक्की हो जाती है। और अल्टीमेटली मुंबई के उस केस में वो औरत भी पकड़ी गई और उसका वो प्रेमी भी पकड़ा गया। कहाँ से वो प्रोक्योर किया था उस कंपनी ने भी बता दिया। जो डिलीवरी बॉय घर में वो कंपाउंड दे के गया था वो भी पकड़ा गया सब। लेकिन ये बात समझ में आती है कि वो औरत नेट सेवी थी, पढ़ी लिखी थी, पैसा था, सब कुछ था, तो वो खर्चा कर सकती थी, इतनी मेहनत कर सकती थी जासूसों की तरह कि वो मेटल ढूंढ लिया, मंगवा लिया और घर के दो जी मार दिए। लेकिन जो किस्सा आज आपको सुनाने जा रहे हैं वो किसी जासूसी संस्था का नहीं है, किसी बहुत पढ़ी लिखी शातिर अमीर औरत का नहीं है। ये महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव में रहने वाली दो भोली भाली सीधी सादी लगने वाली औरतों की कहानी है, जिन्होंने पता नहीं क्यों अपनी ज़िंदगी में इस किस्म का काम किया।
कि अपने ही परिवार के पाँच लोगों को मार दिया। अभी चार पाँच लोग और हॉस्पिटल में ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे हैं। और ये घटना कोई आम गाँव की भी नहीं है जहाँ सब फैसिलिटीज़ आपको मिलती हैं। ये बहुत इंटीरियर में गाँव है, गढ़चिरौली आपने नाम सुना होगा नागपुर ज़िले में, जो नक्सल बाड़ी मूवमेंट का गढ़ है, नक्सल एरिया कहा जाता है। कोई पुलिस वाला वहाँ नौकरी नहीं करनी चाहता, कोई रेवेन्यू ऑफिसर वहाँ जाता नहीं। बहुत बड़ा हिस्सा गढ़चिरौली का नक्सल्स के कब्जे में है, वहाँ उनकी सरकार चलती है, उनकी हुकूमत चलती है। इस किस्म के काम तो वैसे ही नहीं होते। तो लेकिन ये दो औरतें, इन्होंने अपनी ससुराल में इनके साथ जो कुछ हो रहा था वो उनको पसंद नहीं था। वो दो औरतें कोई ज़्यादा उम्र की नहीं, और अभी उनके ऊपर जो इल्ज़ाम है वो सिद्ध होने हैं। उन्होंने क्या किया, इसी किस्म का वो केमिकल कंपाउंड, जिस किस्म का कंपाउंड मुंबई के खार इलाके की उस अमीर महिला ने इस्तेमाल किया था, उसी किस्म का कंपाउंड ढूंढ लिया। बताइए, देखिए कहाँ से उनको गाँव में बैठ के पता चला कैसी चीज़ भी होती है जो ऐसा ऐसा उनके दुश्मनों को मार सकती है और किसी को शक नहीं होगा। और मरने वाले भी कौन, उनके अपने करीबी रिश्तेदार। मैं थोड़ी सी डिटेल जो, और ये पुराना किस्सा नहीं है, ये एक महीने के अंदर अंदर पूरा कांड हुआ है। और इन महिलाओं ने जो प्लान बनाया, किसी को कानों कान खबर नहीं हुई, और ये 20 दिन के अंदर अंदर इतना बड़ा कांड दोनों ने कर दिया। और ये औरतों के नाम हैं संघमित्रा कुंभारे, इसकी उम्र है सिर्फ बाईस साल, 22 इयर्स। कोई ज़िंदगी का तजर्बा भी इतना लंबा चौड़ा नहीं है। और उसकी जो सहेली उसके साथ, उसका नाम है रोज़ा राम टेके, रोज़ा राम टेके। इसकी उम्र बड़ी है, ये छत्तीस साल की है, थर्टी सिक्स की।
अब इन दोनों को अपने ससुराल से तकलीफ थी। ये स्कीम बनाती है कि थैलियम अक्वायर किया जाए, कहीं से इनको खबर मिल गई इस किस्म का मटेरियल मार्केट में मिल सकता है। और जो रोज़ा रामटेके वो तेलंगाना पहुंचती है किसी बहाने से, उसको रिश्तेदार होंगे वहाँ पे, और तेलंगाना से किसी तरीके से वो कंपाउंड, केमिकल कंपाउंड लेके आती और उसके बाद इनकी वो साजिश शुरू हो जाती है थैलियम लाने के बाद। और सीक्रेटिवली बिना घर में किसी को शक हुए खाने में थोड़ा थोड़ा रोज़ मिलाने लग गई। रोज़ा रामटेके अपने घर में और ये संघमित्रा कुंभारे अपने घर में। अब किचन में काम करती हैं, किसी को पता नहीं। मसाला नून मिर्च के साथ थोड़ा सा वो भी डाल दिया, बाकी सब लोग खा रहे हैं, ये लोग नहीं खा रही हैं। और उसके बाद अचानक कुछ दिनों के अंदर अंदर, मैं आपको तारीख भी बता देता हूँ, 26 सितंबर से लेकर 15 अक्टूबर तक, मतलब आज से पाँच दिन पहले तक, 26 सितंबर से 15 अक्टूबर तक उस घर के पाँच लोगों को वही सिम्टम हो जाते हैं जो मैंने पहले आपको बताए। उल्टी आना, पेट में दर्द, कमर में दर्द, ज़बान हैवी होना, सर दर्द, इस किस्म का। और जो आपके जो लिम्स होते हैं, हाथ पांव, वो लटकने शुरू हो जाते हैं, बॉडी पे कंट्रोल नहीं रहता। उसके लिए सब लोगों को हॉस्पिटल में भर्ती करवाया जाता है। और इनके सबसे पहले जो इंट्रोडक्शन देती हैं, उसको इंट्रोड्यूस करती हैं उस दवा को, वो कुंभारे जो है वो अपनी फैमिली में करती है। उसका जो पति होता है शंकर कुंभारे, और शंकर कुंभारे उसकी फैमिली का एक मेंबर है, पति नहीं है उसका। शंकर कुंभारे और उसकी पत्नी विजया कुंभारे, उनको ये आ, पहले दवा देते हैं। वो इनके शायद उसके पति के भाई और भाभी थे। ये 20 सितंबर की बात है। उसके बाद एक एक दो दो करके लोग घर के बीमार होने लगते हैं और उनको नज़दीकी बड़ा हॉस्पिटल नागपुर पड़ता है। पहले गढ़चिरौली में छोटे मोटे डॉक्टर सिविल डिस्पेंसरी हॉस्पिटल में इलाज के लिए भेजा जाता है, तो जब उनकी स्थिति में कोई फ़र्क नहीं पड़ता तो उनको नागपुर शिफ्ट कर दिया जाता है। और वहाँ पे शंकर जो है वो दाखिल होने के बाद 26 तारीख को मर जाता है और उसकी बीवी जो है वो ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर को उसकी भी उसी हॉस्पिटल में डेथ हो जाती है। और उसके बाद जब ये पूरी फैमिली, उनके दो लोगों की डेथ होगी तो उनका एक जो बेटा था रोशन और उनकी बेटी कोमल दहागांवकर, ये गांव के बाहर दूसरी जगह रहते थे। बेटा दिल्ली नौकरी करता था, वो दिल्ली से आता है अपने माँ बाप की आखिरी रस्में पूरे करने के लिए, और उसकी बहन कोमल वो भी आती है कि उनके माँ बाप नहीं रहे। और वो जब आते हैं तो उनको भी ये वही दवाई उनके खाने में मिला के देना शुरू करते हैं। और उसके बाद इनका एक ड्राइवर होता है रोशन, उसको भी वो पता नहीं था, पानी की बॉटल उनको जाने के लिए दी, गाड़ी में रख दी, जिस गाड़ी में हॉस्पिटल जा रहे थे वो लेने उनकी बॉडी को, तो वो ड्राइवर को पता नहीं था जो भाड़े की गाड़ी लेके आया था, उसने पानी की बॉटल देखी, उसने पी ली और वो भी बीमार हो गया। तो तीन लोग उनकी डेथ हो जाती है, दो पहले और तीन बाद में। और इसी समय के दौरान जो घर के बाकी जीव थे उनको भी जिन्होंने थोड़ा थोड़ा खाया पिया, उनमें से पांच लोग अभी तक हॉस्पिटल में हैं, जिनमें चार लोग या पांच, उनमें से दो की हालत जो है वो गंभीर बताई जाती है। अब कुंभारे फैमिली का जो कहना है कि जो बाकी मेंबर जिंदा है घर के, कि उन्होंने कभी इनका जो आपसी डिस्प्यूट था उनको नहीं पता था। मतलब घर की बात जो थी वो घर में ही रहती थी, लेकिन पता नहीं आपस में इतनी इतना बड़ा डिसीजन वो बाईस साल की लड़की ने क्यों लिया जिसकी शादी उसकी मर्ज़ी के बिना उस घर में की गई थी। उसका तो खाली उसके साथ मिसबिहेव किया जाता था, उसके साथ ससुर और दूसरे रिश्तेदार उसके साथ बराबर बिहेव नहीं करते तो उसका पति भी उसको टॉर्ट करता था, उसका गुस्सा मान सकते। लेकिन दूसरी रोज़ा राम टेके, उस उसकी जो उसका एम था जो वो डिफरेंट था। वो अपने ससुराल की प्रॉपर्टी पे निगाह रख के बैठी थी। उसका पति अकेला बेटा था, कोई बहन नहीं थी, कोई नहीं था, तो वो पूरी जायदाद अपने नाम पे करना चाहती थी कि इसी तरीके से जब संघमित्रा कुंभार के फैमिली के लोग मर रहे हैं, उसी तरह जब मेरी फैमिली के लोग मरेंगे तो गांव के लोगों को शक नहीं होगा। तो इसको ये कह के कि शायद कोई बड़ी अजीब किस्म की बीमारी इन लोगों को लगी है और उसके चलते हुए ये मर जाते हैं। तो ये बहुत अजीब किस्म का एक किस्सा उस गांव में हुआ और इसमें पुलिस को एक और शक पैदा होता, जो संघमित्रा कुंभारे का पति, उसका नाम पुलिस ने अभी नहीं दिया। पुलिस को कहीं शक है कि शायद वो भी अंदर खाते अपनी पत्नी के साथ मिला हुआ था, क्योंकि जब ये घर में मौतें हो रही थी तो उस आदमी ने अपने बाल जो थे वो क्लीन शेवन करवा लिए थे ताकि लोगों को ये लगे कि जिस तरह उसके बाकी फैमिली मेंबर्स के बीमार होने के बाद बाल झड़ गए थे, गिर गए थे, उसी तरह इसके बाल भी गिर गए, लेकिन वो असली गिरे नहीं थे। उसने क्लीन शेवन उस तरह अपने सर पे करवाया था। तो कहीं ना कहीं पुलिस को लगता है कि शायद वो अंदर खाते अपनी पत्नी के साथ मिला हुआ था और बाकी मेंबर्स को मार के पूरा घर का मालिक बनना चाहता था। तो दोस्तों, ये कहानियाँ सुनने में दिलचस्प दिलचस्प लगती हैं, लेकिन इनके नतीजे आगे चल के बहुत बुरे निकलते हैं। अब आप ही सोचिए, एक परिवार के, एक गांव के दो परिवारों की बात है, उसमें पांच लोग अब तक मर गए हैं, पांच लोग हॉस्पिटल में, दो की हालत गंभीर है, उनकी जान खतरे में है। अब दो औरतें जेल में चलेगी, उसका एक का हस्बैंड भी जेल में है, हालांकि अभी वो हॉस्पिटल में है, उसने भी दवा थोड़ी बहुत पी ली थी कुछ, लेकिन डॉक्टर्स को ये भी लगता है कि वो नाटक कर रहा है बीमार होने का, क्योंकि अगर सच में बीमार होता तो तो उसको शेव करवाने की ज़रूरत नहीं थी, सर के बाल मुंडवाने की ज़रूरत नहीं थी। तो कहीं ना कहीं के अभी, क्योंकि कल ही उनको पकड़ा, सबको अरेस्ट किया गया और एक पांच डॉक्टर्स की एक स्पेशल टीम बनाई गई है जो पूरा इस बात का निर्णय लेंगे कि कितनी मात्रा में उस केमिकल कंपाउंड का इस्तेमाल हुआ और और इनके पीछे कोई बड़ी साजिश थी या इन औरतों का दोनों का अपना ही फैसला था। वहाँ के जो एसपी है, superintendent of police mister Nilotpal, वो बहुत मेहनत से इस केस की तहकीकात कर रहे हैं और उनके साथ कोई तीस बत्तीस पुलिस वाले स्टाफ डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे इंक्वायरी के लिए गए हुए हैं। कोई तेलंगाना भी एक टीम गई है ये देखने के लिए कि जिन लोगों ने उनको इतना ख़तरनाक केमिकल दिया उसके साथ क्या डील थी, कि क्या उसकी भी इनके साथ कोई मिली भगत थी। तो दोस्तों, आज की कहानी यहीं ख़त्म करेंगे। इस किस्म के ख़तरनाक केमिकल से बचने की बहुत ज़रूरत है। मैं तो नाम भी नहीं लेना चाहता था, लेकिन क्योंकि ऑलरेडी जो गढ़चिरौली के और नागपुर के जो अखबार है जिनमें आज सुबह ये पूरा वृत्तांत बहुत डिटेल से छपा है, वहाँ पे सबने उस केमिकल का नाम लिया हुआ है, इसलिए हमने भी एक दो बार उसका नाम लिया, लेकिन ज़्यादा पॉपुलराइज नहीं करना चाहिए। नाम सिर्फ इसलिए लिया था कि आपको पता चल सके कि ये खतरनाक और घातक केमिकल है और इससे जितना दूर रहा जाए उतना अच्छा है। तो आने वाले दिनों में इसी किस्म की किस्से कहानियाँ लेके फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।